हेलो, नमस्कार। इस वीडियो में आज हम Inchcape Rock के बारे में पढ़ेंगे, जो कि एक बैलेड है, लिखी गई है Robert Southey द्वारा। Now what is a ballad? Obvious question है, ये बैलेड होता क्या है? Now ballad is something which is written in short stanzas. It it is usually a very slow और काफी सेंटिमेंटल किस्म का एक गाना या गीत या कविता रहती है, और कभी-कभी तो इसकी ऑथरशिप भी ठीक से एस्टेब्लिश नहीं होती है और ये एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन को पास की जाती है। ओके, तो कभी-कभी मालूम नहीं होता है कि ये बैलेड एक्चुअली लिखा किसने है, लेकिन ये बैलेड लिखा गया था Robert Southey द्वारा। Okay, so, uh, who was the poet laureate of England from 1813 to 1843। Okay, तो ये एक कहानी है Inchcape Rock की, जो कि एक काफी खतरनाक किस्म का कह सकते हैं, अ, द्वीप है या टापू है, एक रीफ है, a very treacherous kind of a rock, uh, in the North Sea, तकरीबन 18 kilometre off the Scotland coast. So आप ज्योग्राफी समझ सकते हैं कि स्कॉटलैंड जो कि इंग्लैंड के ऊपर आता है, उसके तट के पास 18 किलोमीटर नॉर्थ सी में ये टापू है। ये एक, एक किस्म का रॉक है, अ, जिसको कि Inchcape Rock कहा जाता है। तो पे-, अभी चलते हैं, let's go towards the poem. Okay, तो इस Inchcape Rock की आखिरकार कहानी क्या थी? ओके, ये इसकी कहानी ये थी कि ये एक, अ, चट्टान है, जैसा मैंने कहा नॉर्थ सी में, और वहां पर एक साधु जिसका कि नाम है Abbot of Aberbrothok, A B E R B R O T T H O K. Okay, उसने एक काम किया कि उसने एक घंटी बा-, बांधी उस चट्टान पर sometime in the fourteen century. इरादा ये था कि अगर घंटी बजती रहे, हवा में घंटी बजेगी, राइट, तो लोगों को पता चलेगा कि यहां पर एक चट्टान है, तो ताकि नाव या जहाज उससे आकर टकराए ना। So that was the basic funda, basic idea behind tying that particular bell. So it used to ring during a storm. जब भी हवा ज्यादा होती थी तो वो रिंग करती थी, तो अगर जहाज में कोई है या नाव में कोई है तो उसको पता चलता था, चल जाता था उस आवाज को सुनकर कि यहां पर चट्टान है, तो हमको इसके, इससे बचकर निकलना पड़ेगा। ओके, कभी-कभी वो तूफान में वो चट्टान नहीं दिखती थी क्योंकि लहरें काफी ऊपर तक जाती थी। तो लोग काफी खुश थे, जितने भी, अ, नौका में सवार थे या जहाज में सवार थे वो काफी खुश थे और इसको ब्लेस किया इस साधु को कि तुमने अच्छा काम किया। लेकिन एक दिन एक पायरेट, पायरेट का मतलब someone who robs people at sea, he attacks and robs ships at sea, उसका नाम है सर रैल्फ द रॉबर। उसने जलन में आकर उस घंटी की रस्सी को काट दिया ताकि अब घंटी नहीं बजेगी। तो इससे हुआ ये कि काफी सारे जहाज उस चट्टान से जाकर टकरा जाते थे और जब वो टकरा जाते थे तो वो आगे नहीं निकल पाते थे। उस सरम, उस समय पर ये पायरेट आकर उनको लूट लेता था, तो इसकी वजह से वो काफी अमीर भी हो गया उसकी वजह से। लेकिन हुआ ये आखिर में कि एक तरह से कर्मा का फल मिलता है, तो वो, अ, उसको वापस उसी का फल मिला, क्योंकि उसका जहाज खुद जाकर उस Inchcape Rock से टकरा गया और उसको इस बात की सजा मिली। Okay, so, uh, what is the message associated with the poem? The message obviously which is associated with the poem is, वो हमने कहावत सुनी है ना, as you sow so you reap. करनी का फल आपको इसी जन्म में भुगतना पड़ता है। जैसा आपने किया, जिस तरह के कर्म आप करेंगे, उसी तरह का फल, उसी का फल आपको इसी जन्म में मिल जाएगा। ओके, तो ये हुआ, तो इसी, इसी बात को ये पर्टिकुलर पोएम दर्शाती है। Okay, so it is a ballad. इस बॉक्स को जैसे मैं हमेशा कहता हूँ पढ़ लीजिए। फोर्टीन सेंचुरी की कहानी है, by the abbot of Aber, Aberbrothok to install a warning bell on Inchcape, a notorious sandstone reef, जो कि एक चट्टान है basically, about 18 kilometers off the east coast of Scotland, जो कि मैंने अभी आपको बताया, और उसके बाद जो, अ, पायरेट ने किया उसके बारे में बात की गई है। तो तकरीबन, I mean, तकरीबन क्या, एग्जैक्टली 17 स्टैंजास की ये कविता है। ओके, तो पहली दो लाइन और बाकी next two lines, uh, rhyme with each other. तो ए ए बी बी का ये राइम स्कीम है। आप देखिए ना, ये हो गया, सॉरी, ये हो गया C B, so C E E E का आपको साउंड सुनाई दे रहा है, मोशन ओशन। सो ये हो गया ए ए, ये हो गया बी बी। समझ में आ गया ना? ये काफी सिंपल है राइम स्कीम ढूंढना। अभी मैं आपको स्टैंजा वाइज एक्सप्लेनेशन दे देता हूँ ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। No stir in the air, no stir in the sea, the ship was as still as she could be. Still का मतलब है बिल्कुल स्टेशनरी, या and in one place without moving. No stir का मतलब हवा में बिल्कुल भी, uh, there was no movement in the air, there was no movement in the sea either. Okay, so stir is to move, I mean there is no movement. Sails का मतलब है ना जो, अ, जहाज पर उसके मूवमेंट को एक तरह से कंट्रोल करते हैं। जो कील जो है, हर सेल्स को समझ में आ गया, कील का मतलब है कि it's a flat blade sticking down into the water from the bottom of the boat, यानी कि नाव के नीचे से एक फ्लैट ब्लेड नीचे जाती है और उसका मकसद ये होता है कि उससे वो ये कोशिश करता है कि बोट जो नाव है एक तरह से हवा में लेफ्ट या राइट की तरफ निकले ना, तो एक तरह से it maintain some kind of contact towards the ground. So its keel was her keel, because नाव को एक फीमेल रूप में दर्शाया गया है, जैसे जनरली शिप को फीमेल रूप में ही बोलते हैं। So her keel was steady in the ocean, यानी कि, अ, समुंदर में its keel was kind of steady in order to ensure कि वो लेफ्ट या राइट को किसी ना किसी तरफ ना घूमे। Stillness of the ship, ship, ये जो शिप दूसरी लाइन में लिखा है कि जहाज बिल्कुल स्टिल था, इसका मतलब वो एक जगह पर खड़ा था। It means that the air, the sea, the ship were all still, they were stationary. The sails of the ship were not getting any winds from the ocean, यानी कि किसी भी तरह का हवा का उसको की मदद नहीं मिल रही थी, और and the keel of the ship was fixed to the ocean. So you are getting the image. आँखें बंद कर लीजिए, इमेजिन कीजिए एक बड़ा सा जहाज एक समुद्र में बिल्कुल स्टेशनरी रूप से ऑलमोस्ट खड़ा है। Okay, Without either sign or sound of their shock, the waves flowed over the Inchcape Rock. So little they rose, so little they fell, they did not move the Inchcape bell. Now the second stanza describes the mild sea waves, जो obviously समुद्र की लहरें थोड़ी-थोड़ी तो उठती हैं, थोड़ी-थोड़ी तो उ-, उठती हैं, right? Uh, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल completely still रहेगा, still रहेगा. It's not a storm, it's not a tempest. So mildness का अंदाजा आपको कैसे पता चलता है? क्योंकि ना कोई साइन है, right? Without either sign or sound of their shock, यानी कि the sea waves are very mild at that point in time. और ये Inchcape Rock के ऊपर, अ, बह रही थी without making any kind of sign, any kind of sound. Sign मतलब visibly it was not like a violent kind of a sea wave. So little they rose, rose थोड़ा सा ऊपर चढ़े very gently, and so little they fell, they did not move the Inchcape bell, यानी कि उसके ऊपर चढ़ने से इतना ऊपर नहीं गया कि उस बेल की घंटी को बजा सके, यानी कि खतरा नहीं था। आप उस Inchcape Rock को देख सकते थे या उसके आसपास जा सकते थे, साइड से होके Inchcape का बेल आपको दिख रहा था। ऐसा नहीं था कि you know the लहरें were so strong that the Inchcape bell would ring at that point in time. The abbot of Aberbrothok had placed that bell on the Inchcape Rock on a buoy in the storm. It floated and swung and over the waves its warning rung. आप इसकी तस्वीर देख सकते हैं कि किस तरह से उस, अ, चट्टान पर उस Inchcape बेल को लटकाया गया है। तो Abbot of Aberbrothok, Abbot is the head of the abbey of monks. एक एबी मतलब it's like a, a group of monks, a building, uh, where the monks and nuns live और used to live. Buoy का मतलब है it's a floating object anchored in the sea to mark dangerous things, like you know जैसे एक खाली ड्रम वगैरह को डाल के it is used as a buoy. Buoyant word से बॉय आता है कि उसको वहाँ पर, अ, फ्लोट करने के लिए दिया जाता है so that it can be seen as some kind of a warning signal. So it's an anchored floating object which serves as a navigation mark. Navigation का मतलब जो समुंदर में होता है, which people can see, sailors can see and get warned about a possible dangerous place out there, to show dangerous reefs या चट्टान कोई भी हो उसको आइडेंटिफाई करने के लिए। तो यहाँ पर एबट ऑफ एबरथुक ने उस इंचकेप बेल को वहाँ पर Inchcape Rock पर बांधा था, उसको वहाँ पर इंस्टॉल किया था। ड्यूरिंग द स्टॉर्म, जब समुद्र में किसी तरह की का तूफान आता था उस समय पर वो फ्लोट करता था on the buoy and it would ring wildly because of all the you know वो पानी ऊपर जाता था, हवा ऊपर जाती थी, उससे the bell would ring so that it could alert anyone during the tide, during the high tide कि देखो बच के रहना, यहाँ पर चट्टान है तो उससे आपको बचकर रहना पड़ेगा। यहां तक समझ में आ गया? ये, ये पर्टिकुलर पोएम आठवीं क्लास आईसीएसई के कुछ किताबों में थी। Okay, so, uh, I have taught this particular poem before, uh, to one particular student. Uh, when the rock was hit by the surge's swell, the mariners heard the warning bell and then they knew the perilous rock and blessed the abbot of Aberbrothok. So कहने का मतलब यह है कि surge's swell का मतलब the rise of the waters during the high tide, यानी कि जब, uh, high tide होता था उस समय पर जिस तरह से पानी की लहरें ऊपर बढ़ती थी उसको सर्जेस स्वेल कहा गया है। The sudden and great rise in the level of the sea. The mariners यानी कि जो समुद्र में ज-, घूमते थे उन्होंने वार्निंग बेल को सुना and then they knew the perilous rock. Perilous का मतलब हो, हो गया डेंजरस एंड दे ब्लेस्ड। ये पुराना स्टाइल का इंग्लिश का इस्तेमाल किया गया है, इस बात को आप नोट भी कीजिए कि ब्लेस्ड इंस्टेड ऑफ राइटिंग, अभी हम क्या लिखते हैं ब्लेस्ड, तो ब्लेस्ड के बजाय यहाँ पर ब्लेस्ड लिखा है और उन्होंने एबट ऑफ ब्रोथॉक को धन्यवाद किया, उसको उसकी सराहना की, उसको कहा कि देखो अच्छा काम किया कि इस तरह का बेल लगा दिया, नहीं तो हमको खतरा हो सकता था, हमारी नाव एक तरह से कैप्साइज कर सकती थी। ओके, तो that is what was happening. The sun in heaven was shining gay. All things were joyful on that day. The seabirds screamed as they wheeled round and there was joyance in the air. Now, uh, यहाँ पर जो फिफ्थ स्टैंजा है उसमें इस बात की बात कर, हो रही है कि उस, उस दिन सूरज काफी, you know, it was shining very brightly in the sky. The atmosphere was also very happy, was shining gay. Gay का मतलब, you know, brightly. All things were joyful on that particular day. The seabirds screamed. The seabirds जो समुंदर के ऊपर, uh, uh, they are flying, उड़ते हैं, as they wheeled around.
Wheeled around means it's a this thing of flying almost like in a wheel, goal goal, and there was joyance in their sound. They were screaming with a lot of joy. Okay. The boy of the Inchcape Bell was seen a darker speck on the ocean green. Sir Ralph the Rover walked his deck and he fixed his eye on the darker speck. Now, Sir Ralph the Rover is the sea pirate, जिसकी मैंने बात की। पायरेट को हिंदी में क्या बोलते हैं जरा मेरे को देखने दो, मेरे को मालूम है, मेरे को I am not able to think of it right away. समुद्री डाकू, समुद्री डाकू बोलते हैं पायरेट को। Okay, so, uh, Sir Ralph, uh, Sir Ralph the Rover was a sea pirate. Darker speck मतलब like a tiny dot. So दूर से वो Inchcape Bell एक टाइनी डॉट की तरह दिख रहा था। तो एक तरह से सर राल्फ का इंट्रोडक्शन यहाँ पर छठे स्टैंजा में किया जा रहा है। और उस सनी डे, उस दिन जबकि काफी धूप निकली हुई थी, तो आपको वो Inchcape Bell पर, Inchcape Rock पर वो बॉय काफी ठीक तरह से दिखाई पड़ रहा था, like a dark black spot on the green sea, green ocean. So Sir Ralph उस, uh, सी के, वो शिप के डेक पर गए और उसने उस जगह पर अपनी नजर गड़ाई। Okay, now he is called sir perhaps because the sailors refer to him as sir. That can be the only logical explanation कि उसको सर क्यों बुलाया है, क्योंकि ये तो एक समुद्री डाकू है, डाकू को आप सर थोड़ी बुलाएँगे। तो लगता यह है कि बाकी सेलर्स उसको out of respect and because of his seniority they would call him as sir. Now the seventh stanza is important. Okay, इस सेवेंथ स्टैंजा इंपॉर्टेंट है और इसका आखिरी लाइन इन पर्टिकुलर ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बारे में मैंने क्वेश्चन आंसर भी लिखा है। He felt the cheering power of spring. It made him whistle, it made him whistle, it made him sing. His heart was mirthful to excess, but the rover's mirth was wickedness. Now कहने का मतलब यह है क्योंकि हमको सर राल्फ के अंदर की you know, उसके जो जिस तरह की भावनाएँ हैं उसके बारे में हमको पता चलता है कि you know ये आखिरकार ये समुद्री डाकू सोच क्या रहा है। ओके, और उसकी आँखें फिक्स थी उस Inchcape Rock के उस बेल पर, और वो देखकर वो विसिल कर रहा था, गाना भी गा रहा था, और ऐसा लग रहा था कि सर राल्फ काफी खुश है। ऐसा लग रहा था कि सर ये जो समुद्री डाकू है काफी खुश है। और लेकिन हमको the poet tells us but the rover's mirth was wickedness. लेकिन असली कारण था कि उसके मन में एक काफी खराब ख्याल पैदा हो रहा था। You know, it was, there was kind of an evil thought which was developing in his mind because he wanted to destroy the good work done by the abbot of Aberthough. So there was a wicked thought which was running in Sir Ralph's mind. हालाँकि बाहर से, और इसका एक और, uh, इंटरप्रिटेशन हो सकता है, बाहर से आप देखेंगे कि ओ ये, ये बंदा मेरी, अ, सफलता पर काफी खुश है, राइट? ऐसा होता भी है, आपकी क्लास में भी काफी ऐसा होता होगा कि बाहर से बोलेंगे congratulations, I am so happy for you that you have come first और that you have won this competition. पीछे जाके वही बोलेंगे मुझे लगता है कि ये तो नेपोटिज्म का मामला है, मुझे लगता है कि इस ना जजेस ने ना बड़ी फेवरेटिज्म की होगी, मुझे लगता है इसको पेपर पहले से ही लीक हो गया होगा, है ना, होता है ना। सो जो बाहर दिखता है वो कभी-कभी अंदर नहीं होता है। सर राल्फ के साथ भी वही है। सो अपीयरेंसेस आर डिसेप्टिव, इस थीम को भी आप यहाँ पर नोट कर लीजिए, because on the face of it ऐसा लग रहा था कि सर राल्फ काफी खुश है। His heart was mirthful to excess, बहुत ही ज्यादा अत्यंत खुशी लग रही थी, लेकिन the rower's mirth was actually wickedness. उसके मन में काफी कपटी ख्याल, कपटी ख्याल आ रहा था। His eye was on the Inchcape float. Quoth he, quoth he means he said, my men, put out the boat and row me to the Inchcape Rock and I will plague the abbot of Aberthuck. तो यहाँ पर उसको कोट किया गया है, डायरेक्ट कोट डाला गया है ताकि उसका इफेक्ट ज्यादा हो। जब हम सुने सर रैल्फ ने खुद ये शब्द कहे, तो यहाँ पर वो बोलता है और अपनी मन की इच्छा को व्यक्त करता है कि उसका कहना है कि मैं Inchcape Rock को देख सकता हूँ। तो he says take me to that Inchcape Rock and then he says I am going to kill और डिस्ट्रॉय। प्लेग का मतलब कॉज पेन और ट्रबल, यानी कि मैं उसको डिस्ट्रॉय करना चाहता हूँ। दी, uh, एबट ऑफ एबरथुक, जिस तरह का काम उसने किया है उसको मैं डिस्ट्रॉय करना चाहता हूँ। नाइन्थ स्टैंजा में क्या होता है, द बोट इज लोअर्ड, यानी कि शिप बड़े जहाज से एक छोटा बोट को लोअर किया जाता है, उसमें कुछ लोग जाते हैं और वो Inchcape Rock को जाते हैं। And Sir Ralph bent over from the boat and he cut the bell from the Inchcape float, यानी कि उसने उस बेल को वहाँ पर काट दिया। अब as soon as he cut, bell कहाँ जाएगा? बेल को लेके घर तो नहीं जाएगा, बेल नीचे चला गया पानी के अंदर। Okay, so the bell was sinking and as it was sinking, it was making those glug, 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 glug kind of a gurgling kind of a sound. This is onomatopoeia, which is the sound which has been converted into a word. Okay, the word conveys a kind of sound that would have been created. The bubbles rose and burst around. Bubbles nikle jaise wo bell niche gaya. And then Sir Ralph said, the next who comes to the rock won't bless the abbot of Aberthuck. यानी कि उसको जलन इसलिए थी क्योंकि जितने भी लोग उस, अम, चट्टान से बचकर निकल रहे थे वो हर बारी एबट ऑफ एबरथुक को एक तरह से ब्लेस कर रहे थे, उसके बारे में अच्छा सोच रहे थे। सो ही सेज अब अगला बोट जो आएगा, अगली नाव जो आएगी, वो उस एबट को, अम, ब्लेस नहीं करेगा क्योंकि वो चट्टान से टकरा जाएगा और पूरी तरह से उसका, अ, वो नष्ट हो जाएगा। Okay, so he says, um, yeah, Sir Ralph the Rover sailed away. He scoured the seas. Scoured मतलब traveled freely, and he was looking for, searching for ships, uh, in the seas for many a day, and now grown rich with plundered store, he steers his course for Scotland's shore. He says कि वो वहां से वो चट्टान से निकल गया और उसके बाद वो काफी कुछ घूमा इधर उधर, उसने कई सारे नावों को लूटा जिनके की वहां पर उसके साथ दुर्घटना हो जाती थी Inchcape Rock के साथ। ओके, और seamen would no longer, uh, bless the abbot, और, uh, now he was a rich man. जितने भी उसने, uh, ट्रेजर्स को लूटा था, पैसा, जेवर, जवाहरात, whatever he looted, all that made him a very rich man. And then he went to Scotland with his ship, कि मैं स्कॉटलैंड की तरफ निकल जाता हूं, बिकॉज ये पूरा इ-, इलाका स्कॉटलैंड, uh, तट के काफी समीप था, सिर्फ 18 kilometre. So thick a haze overspreads the sky, they cannot see the sun on high. The wind hath blown a gale all day, at evening it had died away. So the 12th stanza में it describes the gloomy atmosphere. Now अभी sunny atmosphere से atmosphere has become very gloomy. थोड़ा सा overcast sky, very cloudy sky it has become. Okay. And haze का मतलब, haze मतलब समझते हैं ना, थोड़ा सा एक धुंधला धुंधला, it's like a thin mist, uh, over the, uh, seas at that point in time. They cannot see the sun. So सूरज नहीं दिख रहा था. On high मतलब उस height पे सूरज नहीं दिख रहा था, right? And, uh, it is hidden because it's hidden by the mist or the fog, and strong winds were blowing. The wind had blown a gale all day. It was, it's referring to strong winds. In evening, it had died away. Okay, in the evening, it had stopped blowing. On the deck, the rover takes a stand so dark that it they see no land. Quoth Sir Ralph, it will be lighter soon, for there is a dawn of the rising moon. तो अगले स्टैंजा में कहता है कि रोवर उस डेक पर फिर से वापस गया। He cannot see any land because काफी अंधेरा है, लेकिन राल्फ कहता है कि सु-, अभी, अ, चंद्रमा बाहर निकलेगा और फिर उसके बाद there will be roshni, there will be light as a result. Can't hear, said one, the breakers roar, for me thinks we should be near the shore. Now where we are, I cannot tell, but I wish I could hear the Inchcape bell. In the 14th stanza, Ralph का एक आदमी, एक और समुद्री डाकू जो उसकी टीम का बंदा है, वो कहता है कि हमको समुद्र की लहरों की आवाज सुनाई पड़ रही है, hitting something, right, right. So लगता है कि शायद हम तट के पास हैं, और उसको ये बुरा लगता है कि अरे अरे Inchcape का रॉक का बेल होता तो हमको इस बात को की चेतावनी देता कि हम एग्जैक्टली कहाँ हैं। मी थिंक्स का मतलब है I think. Okay, it's just another old style way of saying I think. Me thinks मतलब मैं सोच रहा हूं कि हम शायद तट के पास हैं, लेकिन हम कहां पर हैं एग्जैक्टली हमको पता नहीं है। I wish I could hear the Inchcape bell. So जिन लोगों ने उस Inchcape Rock को काटने में, बेल को काटने में, अ, सर राल्फ की मदद की, अब उनको खुद एक तरह से दुख हो रहा है कि काश यहाँ पर इंचकेप बेल होता तो हमको पता चलता कि हम एग्जैक्टली कहाँ पे हैं। इतने अंधेरे में पता नहीं चल रहा कि हम तट के पास हैं या अभी भी समुद्र के काफी अंदर ही हैं। लेकिन वहाँ पर कोई भी आवाज सुनाई नहीं पड़ रही थी क्योंकि उन्होंने ऑलरेडी उस इंचकेप बेल को काट दिया था। So they hear no sound, the swell is strong, though the wind hath fallen, they drift along till the vessel strikes with the shivering shock. O Christ, it is the Inchcape Rock. लेकिन कोई आवाज सुनाई नहीं पड़ी क्योंकि कोई बेल नहीं था। लेकिन उस, उस दिन काफी समुद्र की काफी लहरें काफी स्ट्रांग थी और वो काफी काफी धीरे, ड्रिफ्टिंग का मतलब काफी स्लो काइंड ऑफ मूवमेंट से they were going in the ship, and suddenly वो वेसल को किसी चीज से जाके टकराती है और उस सम-, उस समय पर उनको इस बात का एहसास होता है कि उनकी नाव जाके सीधा, उनका जहाज सीधा जाके Inchcape Rock के साथ टकरा गया है, because उनको अंधेरे में कुछ नहीं दिख रहा था। तो and then he says O Christ, so वो भगवान को याद करते हैं saying that it's the Inchcape Rock. So at that time even the bad men remember God when they are in trouble. Sir Ralph the Rover tore his hair, उसने एक तरह से अपने बाल नोचे। He cursed himself, उसने अपने आप को श्राप दिया कि हाय मैंने ऐसा क्यों किया, अपने डिस्पेयर में, मतलब अपने उदास स्थिति में। The waves rush in every side, यानी कि हर तरफ से लहरें, आ, आ रही थी, right? He is very frustrated at that point in time and the ship is sinking beneath the tide. और चूँकि शिप उस चट्टान से टकराकर टूट गया तो it has started sinking. Obviously छेद हो गए होंगे तो it has started sinking because the water is coming inside. But even in his dying fear, one dreadful sound could the rover hear, a sound as if with the Inchcape bell, the devil below was ringing his knell. So in the last poem, in the last stanza, it's almost like, you know, very biblical in its, uh, mood, very biblical, because biblical क्यों? Because इसमें शैतान की बात की गई है। Okay, इस शब्द का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ओके, वेरी बिब्लिकल बिकॉज यहाँ पर शैतान की बात की गई है। उसने, उसका कहना है कि उसको लग रहा था कि उसको फिर भी, हालाँकि इंचकेप बेल को तो उसने काट दिया था, लेकिन उसको लग रहा था कि शायद उसको अभी भी कोई ना कोई आवाज सुनाई पड़ रही है, लेकिन वो आवाज असली में शैतान की थी, जो कि उसका डेथ का बेल, उसकी मौत का बेल, डेथ नेल बोलते हैं ना। There is a phrase that, oh, this is a phrase which is used. Okay, death knell, uh, उसको सुनाई पड़ रहा था, तो उसको अपने मौत की घंटी सुनाई पड़ रही थी और ये शैतान कर रहा था ताकि उसको उसकी बा-, उसकी, उसने जो कर्म किया उसकी सजा उसको भुगतनी पड़े। So this is of course his imagination. ऐसा नहीं है कि उसको घंटी सुनाई पड़ रही थी, लेकिन उसको लग रहा था कि शायद उसको सुनाई, अ, घंटी पड़ रही थी। सो रिंगिंग द डेथ नेल बोलते हैं। ओके, जैसे लाइक कोई कंपनी बिल्कुल खराब हो गई है तो बोलते हैं कि ओ ही rang the death knell for the company, यानी कि उसकी लीडरशिप में वो कंपनी पूरी की पूरी बंद हो गई। ओके, उसका भट्टा बैठ गया। Okay, so ringing the death knell बोलते हैं। तो यहाँ पर भी उसी बात को रेफरेंस में लेके कहा गया है, उसका इमेजिनेशन है, उसका सोच है कि एक श-, शैतान शायद उसका नेल बजा रहा था। तो ये तो होगा जहाँ तक, uh, this particular poem is concern. इसमें जो, uh, पोएटिक डिवाइसेस का इस्तेमाल किया गया है, एलिट्रेशन का काफी इस्तेमाल किया गया है, sailed away, uh, scoured the seas, S S का इस्तेमाल, इन्वर्शन का काफी इस्तेमाल किया गया है, where the natural order of the words is kind of changed. Down sank the bell with a gurgling sound, और गर्गलिंग साउंड मैंने ऑलरेडी बता दिया है, ओनोमेटोपिया है। तो down sank the bell, otherwise you will say the bell sank down with a gurgling sound. That would be the normal way the sentence would be written, but he writes it with, uh, using the poetic device of inversion. On a boy in the storm, personification, the ship was as still, यानी कि ship बिल्कुल एक जगह पे खड़ा था, almost personifying it. Sound imagery इसमें काफी है। Okay, warning rung, joints in the sound, visual imagery, सूरज के बारे में जो भी कहा गया है वो सब विजुअल इमेजरी है, और ओनोमेटोपिया तो मैंने ऑलरेडी बता दिया है। तो ये सब है, मैंने काफी सारे क्वेश्चंस इसमें लिखे हैं, some 16 questions I have written, uh, on this particular poem. तो एक तरह से सारे पोएम के जितने भी क्वेश्चंस आ सकते हैं उसको इस, uh, पीडीएफ में कवर कर दिया गया है, तो आप इसको देख लीजिए। पोएम को एक बार समझ लेंगे तो नोट्स को एक बार, एक दो बार पढ़ लेंगे तो आपका ये हो जाएगा। Inchcape Rock is not a very complex kind of poem. इसका थीम और बेसिक मैसेजिंग वही है, as you sow so you reap. करनी का फल आपको इसी जन्म में भुगतना पड़ेगा, इसीलिए अच्छे कर्म करने की जरूरत है। Okay, tata, bye bye, thank you very much, God bless you.